Hello champions, welcome to Fantasy CricBall. आज हम बात करने वाले हैं इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच होने वाले दूसरे टी ट्वेंटी मैच की। ये मुकाबला 22 सितंबर को 8 बजे रात में देखने को मिलने वाला है। अगर मैं इन दोनों टीमों की बात करूँ तो अपना पहला मुकाबला जिस तरह से पाकिस्तान ने एक जीता हुआ मैच हार गई, तो मुझे लग रहा है ना पाकिस्तान की किस्मत साथ नहीं दे रही है इनका। लेकिन मैंने जो जो प्रेडिक्शन किया था उस मैच में कि रिजवान खेलेगा बड़ा पारी, रिजवान ने हमको पॉइंट दिलाया। मैंने आपको बोला था मोइन अली विकेट निकाल के देंगे, मोइन अली ने एक विकेट निकाल के दिया। इसके अलावा एलेक्स हेल्स पे जो हमारी प्रेडिक्शन थी वो भी सही हुई। तो देखो हमारी प्रेडिक्शन सही जा रही है और पॉइंट हमारे फैंटेसी को मिला था और ये मैच बहुत अच्छा गया था। जो पहला मैच में हमने टीम बनाई थी वो भी बहुत अच्छी गई थी और इस मैच में भी वैसी ही टीम आपको मिलने वाली है। मैं इस वीडियो में आपको सब कुछ कवर करके देने वाली हूँ, एग्जैक्ट पिच रिपोर्ट, पिच किसको फेवर करने वाली है, एग्जैक्ट प्लेइंग इलेवन क्या होने वाली है, प्लेयर स्टैट्स के स्टैट, इसके अलावा जीएल में हम किस तरह का कॉम्बिनेशन लगाने वाले हैं। तो देखते हैं इस बार क्या पाकिस्तान की किस्मत इनका साथ देती है या फिर से इस मुकाबले को ये हारने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं इस मैच के वेन्यू की। ये मुकाबला नेशनल स्टेडियम कराची में होने वाला है। अगर मैं इस पिच की बात करूँ तो ये एक बैटिंग फ्रेंडली पिच है और स्टार्टिंग में जो भी टीम फर्स्ट बैटिंग करने आती है उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं देखो जीतने के, क्योंकि पहले अगर आप पहले इनिंग में ज़्यादा रन बना देते हो ना तो दूसरे टीम के ऊपर प्रेशर पड़ता है और प्रेशर में वहाँ पर वो विकेट बहुत ज़्यादा खो देते हैं। तो लास्ट मैच में भी जिस तरह से हमने देखा था इंग्लैंड की तरफ से काफ़ी गजब की बॉलिंग अटैक देखने को मिली थी, इसलिए वो इस वो मैच काफ़ी ज़्यादा बड़ा स्कोरिंग मैच तो नहीं हुआ था, लेकिन ये मुकाबला मुझे लग रहा है काफ़ी अच्छा मुकाबला देखने को मिलने वाला है, क्योंकि पाकिस्तान भी कम बैक करना चाहेगी और इस मैच में अपना हंड्रेड परसेंट देने वाली है। अगर हम बॉलिंग अटैक की बात करें तो पेसर्स आपको ज़्यादा विकेट निकाल के देने वाले हैं, लेकिन स्पिनर्स को भी मदद मिल रही है। हमने देखा लास्ट मैच में जिस तरह से आदिल रशीद और मोइन अली ने विकेट निकाले हैं। अब बात कर लेते हैं पिच स्टार्ट्स की। इस पिच पे टोटल सेवन मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने पाँच बार मैच जीते हैं और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने दो बार मैच जीते हैं। Average score in first inning 189 है। इस पिच का हाईएस्ट स्कोर जो कि पाकिस्तान ने बनाया था 205 पे तीन है। लोएस्ट स्कोर की बात करें तो वेस्ट इंडीज 60 रन बना के पूरी टीम आउट हो गई थी। स्कोरिंग पैटर्न की बात कर लेते हैं, डेढ़ सौ से नीचे का स्कोर देखो एक भी बार नहीं बनाया, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया कि काफ़ी हाईएस्ट स्कोरिंग पिच है। जब भी स्कोर बनेगा आपको 160 प्लस का स्कोर ही देखने को मिलने वाला है। 150 से एक सौ उनहत्तर की बात करें तो दो बार बन चुका है। 170 से एक सौ नवासी की बात करें तो एक बार बन चुका है। 190 प्लस का स्कोर चार बार बन चुका था और मैं इस मुकाबले को भी 175 प्लस का मुकाबला देख रही हूँ। लास्ट टेन मैच की बॉलिंग अटैक की बात करें तो पेसर्स आपको ज़्यादा विकेट निकाल के देंगे, लेकिन मिडिल ओवर में आपके स्पिनर की रोल निभाने वाले हैं और वो मैच जिताने के लिए बहुत बड़ा रोल निभाएंगे आपके इस मैच के स्पिनर्स। अब बात कर लेते हैं क्या होने वाली है दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन। सबसे पहले बात करेंगे इंग्लैंड की तरफ से ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे एलेक्स हेल्स, उनका साथ देते हुए देखेंगे फिल साल्ट। अगर मैं इन दोनों खिलाड़ियों की बात करूं तो लास्ट मैच में एलेक्स हेल्स ने एक अर्धशतक जड़ा था, काफ़ी तेज खेले थे और इनके अलावा फिल साल्ट की बात करूं तो ये दस रन पे अपनी विकेट खो दिए थे, लेकिन एलेक्स हेल्स ने जीत में इनका बहुत बड़ा योगदान था। फर्स्ट डाउन बैटिंग करने आएंगे डेविड मलान। डेविड मलान ने भी पंद्रह प्लस की पारी खेली थी और इस मैच में मुझे उम्मीद है कि ये ज़्यादा स्कोर करके देने वाले हैं।
फिर बैक टू बैक देखने को मिलेंगे Ben Duckett, Harry Brook. Harry Brook ने लास्ट मैच में काफ़ी तेज़ खेला था, स्कोर फोर्टी प्लस थे, लेकिन वो कम गेंदों पे वो स्कोर एक जिताऊ पारी खेली थी। इसके अलावा Moeen Ali, David Willey, Sam Curran, Richard Gleeson, Luke Wood ने बहुत ही गजब का खेल, अपना बॉलिंग जो स्टाइल है ना इनकी बहुत अच्छी है और जिस तरह से इन्होंने तीन विकेट चटकाए थे, मतलब उस मैच को मुझे लग रहा है ना इस खिलाड़ी ने मतलब उस मैच को छीन लाया था पाकिस्तान के मुंह में से। उसके अलावा एट लास्ट नज़र आने वाले आदिल रशीद, इनको भी उस मैच में दो विकेट मिली थी। अब बात कर लेते हैं इन सारे खिलाड़ियों के लास्ट पाँच मैच के स्टार्स की। बेन बेन डकेट की बात करेंगे, छः रन, इकतालीस रन, उनतीस रन, सिक्सटी एट, ट्वेंटी वन। तो आप देखो लास्ट पाँच में से एक मुकाबला छोड़ दो आप तो सारे में परफॉर्म करके खिलाड़ी दे रहा है, तो हर मैच में स्कोर कर रहे हैं, तो इनको आप अपनी टीम में जरूर ट्राई करो, ये बंदा आपको कुछ ना कुछ स्कोर करके देने ही वाला है। फिल साल्ट की बात कर लेते हैं, एक अर्धशतक जड़ा, फिर उन्नीस रन, उनतीस रन, लास्ट दो मैच में केवल इक्कीस रन बने हैं। इस बार आप फिल साल्ट पर रिस्क ले सकते हो जीएल की टीम के लिए, मुझे लग रहा है इस बार ये खिलाड़ी चलने वाला है। डेविड मलान को भी आप अपनी टीम में रख सकते हो, अगर ये टीम फर्स्ट बैटिंग करने आती है तो आप डेविड मलान को रख सकते हो, चेस करने आती है तो आप डेविड मलान को ड्रॉप कर दो। अगर इनकी परफॉर्मेंस की बात करें 59, 58, 19, 20, आप देखो स्कोर हर मैच में ये भी कर रहे हैं। एलेक्स है six eight thirty eight eight, last match में एक अर्धशतक जड़ा, तिरपन रन की पारी खेली। हैरी ब्रुक की बात करेंगे zero eight twenty nine twelve, last match में फोर्टी टू रन बनाए थे। लेकिन इस बार ना आप हैरी ब्रुक पे रिस्क ज़्यादा मत लेना, क्योंकि मुझे लग नहीं रहा हैरी ब्रुक की बहुत ज़्यादा बैटिंग इस बार आने वाली है। मोइन अली को आप अपने सारी टीम में ट्राई करिए, काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं, आपको बैट बॉल दोनों से पॉइंट दिलाने वाले हैं। दो विकेट, बयालीस रन, चार रन, ग्यारह रन, एक विकेट, सात रन, एक विकेट। डेविड विली को भी आप इस बार ट्राई कर सकते हो, हालांकि लास्ट मैच में विकेट नहीं मिली थी, बैटिंग भी नहीं आई थी, लेकिन इस बार आप चाहो तो डेविड विली को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। खिलाड़ी खेलेगा तो अच्छा ही खेल के देगा, नहीं तो कभी भी कुछ भी हो सकता है, क्योंकि देखो क्रिकेट है, कौन चलने वाला है इनको खुद को नहीं पता होता है। सत्रह दो विकेट, सत्रह रन, पाँच रन, बाईस रन, एक विकेट, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिली थी। सैम करन को आप अपने सारे टीम में ट्राई करो, विकेट टेकर बॉलर है, ये आपको हर मैच में एक दो विकेट निकाल के दे सकते हैं, और अगर ऊपर से विकेट जाएगी तो स्कोर करके भी आपको सैम करन तेज़ी से स्कोर करके दे सकते हैं। सत्रह रन, एक विकेट, दो रन, तीन विकेट, आठ रन, ग्यारह रन, चार विकेट, लास्ट मैच में एक विकेट। रिचर्ड ग्लीसन को आप इस बार अपने टीम में जरूर ट्राई करना, क्योंकि आखिरी तीन मुकाबले से देखो विकेट नहीं मिली है और इस मैच में हंड्रेड परसेंट विकेट मिलने वाली है, मैं एकदम गारंटी के साथ कह सकती हूँ। ल्यूक वुड को आप अपने टीम में ट्राई करो, ल्यूक वुड अगर ये टीम फर्स्ट बॉलिंग करने आती है तो ल्यूक वुड को आप वाइस कैप्टन के लिए भी चूज़ कर सकते हो। एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट। आखिरी तीन मुकाबले में देखो तो दो ही मैच में छः विकेट चटका चुके हैं, काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। आदिल रशीद देखो हर मैच में विकेट निकाल के देता है, ये मिडिल ओवर का बहुत ही बेस्ट बॉलर है। अगर मैं इंग्लैंड टीम की बात करूँ तो हर मैच में एक एक विकेट निकाली है, लास्ट मैच में दो विकेट मिली थी। अब बात कर लेते हैं पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन, जिसमें ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे my one of the favourite player Mohammad Rizwan. Rizwan ने वो सारी चीज़ें जो हमेशा इनको बहुत ज़्यादा वो एशिया कप का <laughs> वो जो प्रेशर आया था इनके ऊपर, लास्ट मैच में भी भाई बंदे ने अच्छा खेला था और पॉइंट हमको दिलाया था, टीम हारी थी ज़रूर, लेकिन रिजवान अपना काम करके गए थे। वहीं बाबर आजम ने भी ओवरऑल ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया था, थर्टी प्लस का। फिर बैक टू बैक नज़र आने वाले शान मसूद, शान मसूद लगातार फ्लॉप साबित हो रहे हैं। इफ्तिखार अहमद को मतलब मैं क्रिटिसाइज़ तो नहीं कर सकती क्योंकि ओवरऑल परफॉर्मेंस ठीक थी। फिर नजर आएंगे हैदर अली, खुशदिल शाह, उस्मान कादिर, मोहम्मद नवाज, हैरिस राउफ, शाहनवाज दहानी, नसीम शाह। इसमें देखो आपके Haris Rauf wicket taker bowler है जो आपको हर मैच में विकेट निकाल के देने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं इन सारे खिलाड़ियों के लास्ट पाँच मैच के स्टैट्स की। बाबर आजम की बात करेंगे चौदह जीरो तीस पाँच इकतीस, लास्ट पाँच में से दो मुकाबले में थर्टी प्लस की पारी आई है। मोहम्मद रिजवान की बात करेंगे seventy one twenty fourteen fifty five sixty, last पाँच में से देखो तीन बार अर्धशतक लगा चुके हैं, दो बार भी ओवरऑल स्टैट्स ठीक है इनके। शान मसूद को आप अपनी टीम से ड्रॉप कर दें क्योंकि देखो बहुत ही अच्छे फॉर्म में नज़र नहीं आ रहे इनकी तो गेंद भी बॉल मतलब गेंद बल्ले पे आ ही नहीं रही है, जैसे लग रहा है कि मतलब शॉट ही नहीं लग रहे हैं इनसे। तो आप इनको जीएल में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग की टीम से आप इनको ड्रॉप कर दो। जीरो नौ पच्चीस ग्यारह सात। इफ्तिखार अहमद को आप अपने टीम में रख सकते हो, इफ्तिखार अहमद अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, एवरेज परफॉर्मेंस दे रहे हैं, दो तीस तेरह बत्तीस अट्ठाईस। हैदर अली की बात कर लेते हैं, छः अट्ठारह उन्नीस बीस ग्यारह। हैदर अली की भी फॉर्म अच्छी नहीं चल रही है कुछ खास, लेकिन इस बार आप हैदर अली को अपनी टीम में ट्राई करना, मुझे लग रहा है इस मैच में हैदर अली अच्छा करने वाले हैं। खुशदिल शाह को अपनी टीम से ड्रॉप कर दो, खुशदिल शाह की बैटिंग बहुत नीचे आने वाली है, खुशदिल शाह को बहुत ज़्यादा चांस नहीं मिलने वाला है। चौदह एक चार दो पाँच और आंकड़े भी ऐसे कुछ कह नहीं रहे कि इनको टीम में लिया जाए। उस्मान कादिर की बात करेंगे, तीन विकेट जीरो विकेट दो विकेट एक विकेट दो विकेट। उस्मान कादिर को देखो विकेटें मिल रही है, पाँच में से चार मैच में अच्छी विकेट मिली है, जिसमें से दो बार दो दो विकेट मिली है, तो उस्मान कादिर को अपने टीम में रख सकते हो। मोहम्मद नवाज़ की बात कर लेते हैं, बयालीस रन एक विकेट, चार रन एक विकेट, छब्बीस रन छः रन जीरो विकेट, चार रन जीरो विकेट। हैरिस रऊफ की बात कर लेते हैं, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया विकेट टेकर बॉलर है, हर मैच में विकेट निकाल के देते हैं, एक विकेट दो विकेट दो विकेट तीन विकेट एक विकेट, और इस मैच में भी विकेट मिलने वाली है। डेथ ओवर के बॉलर्स को देखो विकेट मिलना तय है। नसीम शाह भी आपके ये आपको पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिली थी, इस मैच में विकेट मिलने वाली है। शाहनवाज दहानी की बात कर लेते हैं, एक wicket zero wicket zero wicket एक विकेट एक विकेट। शाहनवाज दहानी को आप ड्रॉप कर दोगे, नसीम शाह को आप इस मैच में जरूर ट्राई करना। अब बात कर लेते हैं जीएल में आप किस तरह का कॉम्बिनेशन लगा सकते हो, तो मेरा सजेशन ये होगा मास्टर प्लेयर के लिए फिल साल्ट, मोहम्मद रिजवान, कैप्टन के लिए Alex Hales, Babar Azam, vice captain के लिए हैरिस रऊफ और डेविड विली। अगर आप चाहो तो कैप्टन के लिए फिलिप साल्ट को पकड़ सकते हो। इसके अलावा रिजवान, हेल्स, आजम, राउफ और विली को आप शफल करके अपनी जीएल की पाँच से दस टीम बनाओगे और इसमें से एक टीम आपके जीएल में आपको बहुत अच्छा पैसा विन कराने वाली है। बाकी की टीम में देखो छः खिलाड़ी यही रहने वाले हैं और इनके अलावा जो पाँच खिलाड़ी हम चूज़ करेंगे ना वो हम आपको आगे लास्ट में वीडियो के बताएंगे कि इस छः के अलावा हम और किस किस खिलाड़ी को अपनी टीम में रख सकते हैं जो कि आपको इस मैच में ज़्यादा पॉइंट दिला सकते हैं। और ये कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा है। ये इस मैच के मेरे सिक्स की प्लेयर हैं, आप देखना इस इस छः में से पाँच खिलाड़ी आपको एकदम अच्छा परफॉर्म करके देने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड मुकाबले की। दोनों टीमों ने बाईस बार एक दूसरे का आमना सामना किया है, जिसमें से इंग्लैंड को पंद्रह बार जीत हासिल हुई है, पाकिस्तान को छः बार जीत हासिल हुई है, एक मुकाबला नो रिजल्ट रहा था। तो आप देखो आंकड़े एक तरफा इंग्लैंड की तरफ दिख रहे हैं कि इंग्लैंड हमेशा पाकिस्तान पे भारी रही है।
अब चलते हैं, बात कर लेते हैं मैच प्रेडिक्शन की कि इस मैच में बाजी कौन मारने वाला है। तो मेरा प्रेडिक्शन ये कहता है इंग्लैंड फिर से इस मैच को जीतने वाली है और देखते हैं आगे क्या होता है, क्योंकि ये तो हमें मैच के बाद पता चलेगा। आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि आपको क्या लगता है इस मैच में बाजी कौन मारेगा। दोनों टीमों की रिसेंट फॉर्म की बात करें तो इंग्लैंड अपना आखिरी पाँच में से तीन मुकाबला जीती है और लास्ट मैच पाकिस्तान से जीत के आ रही है। वहीं पाकिस्तान की बात करें तो अपने लास्ट पाँच में से दो मुकाबले जीती है और लगातार तीन मुकाबले हारते हुए यहाँ आ रही है। और इस मैच में मुझे लग रहा है पाकिस्तान अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहेगी, क्योंकि इनका हार का सिलसिला ना कुछ ज़्यादा ही लंबा हो गया है। टी ट्वेंटी की अच्छी टीम मानी जाती थी पाकिस्तान को, लेकिन अभी वो सारी मिथ टूट चुकी है। ऐसा कुछ नहीं है, जो भी अच्छा परफॉर्म करेगा देखो वो मैच जीत के ले जाएगा। तो एक हारा हुआ मैच इंग्लैंड जिस तरह से जीता ना, ये एग्जाम्पल था हर किसी के लिए कि अगर आपकी टीम अच्छा परफॉर्म करती है, टीम वर्क करेगी, तो आप लास्ट में भी मैच को एक तरफा विन कर सकते हो। अब चलते हैं, बात कर लेते हैं हमारी फैंटेसी टीम की, क्योंकि देखो सारी प्रेडिक्शन होगी एक तरफ और मेरी फैंटेसी टीम रहने वाली है एक तरफ, क्यों सब चीज़ें देखो रह जाएगी लेकिन फैंटेसी टीम वर्क करेगी ना तो सारा प्रेडिक्शन मतलब अगर आप इग्नोर भी कर दिए लेकिन आप फैंटेसी टीम इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी फैंटेसी टीम लगातार बहुत अच्छी जा रही है। और लास्ट मैच में पाकिस्तान वाले में हमने बहुत अच्छा पैसा विन किया था, बहुत अच्छी टीम बनाई थी, टीम कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा था। और ये टीम आप देखो जिसमें मैंने विकेट कीपर में चूज़ किया है Mohammad Rizwan, Phil Salt, batters में Babar Azam, Alex Hales, David Malan, allrounder में मोहम्मद नवाज़, इफ्तिखार अहमद, मोइन अली, बॉलर्स में हैरिस राउफ, आदिल रशीद, ल्यूक वुड। अगर आप My Master 11 पे अपनी टीम बना रहे हो तो मास्टर प्लेयर के लिए एलेक्स हेल्स, कैप्टन के लिए मोहम्मद रिजवान और वाइस कैप्टन के लिए फिल साल्ट को सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आप इससे रिलेटेड किसी भी अदर प्लेटफॉर्म पे टीम बनाते हो तो कैप्टन के लिए एलेक्स हेल्स, वाइस कैप्टन के लिए मोहम्मद रिजवान को सेलेक्ट कर सकते हो। टीम बहुत ही अच्छी है और इस मैच में ये वर्क करके देने वाली है। कॉम्बिनेशन भी मैंने सब कुछ पिच के अकॉर्डिंग और लास्ट मैच के स्टैट्स के अकॉर्डिंग बनाया है। बाकी तो आपको पता ही मेरी फाइनल टीम नहीं है, क्योंकि मेरी फाइनल टीम कहाँ आने वाली है, मेरे Telegram चैनल पर आने वाली है। तो अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाके ज्वाइन करिए मेरा Telegram channel Fantasy CricBall, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही, मैं जल्द मिलूंगी नेक्स्ट मैच की पूरी प्रेडिक्शन के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक सेकेंड लगता है, जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट करिए ताकि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेशन हो और मैं और अच्छे अच्छे स्टैट्स, अच्छी टीम आपको ला के दे सकूँ। बाकी आपको पता है कि इसके अलावा जो मैचेस मैं वीडियोज़ में नहीं कवर कर पा रही हूँ वो भी टीम आपको Telegram चैनल पे अवेलेबल है, तो आप जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो। आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो।